हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वावत हैं दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको गटाएंगे अगर आप केसर का ज़्यादा सेवन कर लेते हैं तो उससे आपको क्या क्या नुक्सान होंगे केसर के अधिक सेवन से हमारे शरीर को हो सकते हैं ये नुकसान, दोसों प्रकिर्टी में पाई जाने वाली हर एक चीज फाइदेमन और नुकसान दायक होती है अगर आप किसी भी चीज का एक निश्चित मात्रा से ज़्यादा सेवन कर लेते हैं तो इस से आपको फाइदे की जगा नुकसान होंगे दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी ही चीज के बारे में बताएंगे जिसका सेवन सदियों से अच्छे स्वास्ते के लिए किया जा रहा है केसर, केसर स्वास्ते के लिए लाबकारी होता है लेकिन साथ ही इसके सेवन से शिरीर पर कई हानिकारक दुषप्रभाव भी पढ़ते हैं दोस्तों केसर का अपयोग बहुत सारी दवाओं को बनाने में किया जाता है पर इसका अधिक सेवन शिरीर के लिए हानिकारक होता है तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि केसर के ज्यादा प्रियोग करने से हमारे शरीर को कौन-कौन सी नुकसान हो सकते हैं दोस्तों केसर ब्लड प्रेशर को कम करता है साथ ही इसके ज़्यादा इस्तेमाल से दर्थ, जी मचलाना, उर्टी जैसी समस्या पैदा होने लग जाती है दोस्तों केसर का अधिक सेवन करने से विवार में जूर्ष से ज़्यादा उतेजना आ जाती है ऐसे में बायपोलर डिसवन का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए केसर का अधिक सेवन नहीं करना चाहिए इसका कम ही सेवन करेंगे तो आपको बहतर फाइदे मिलेंगे केसर का जूर्ष से ज़्यादा इस्तेमाल करने से शरीर में इलर्जी पैदा हो जाती है साथ ही इसका इस्तेमाल श्रीर में एंटीजन को बढ़ावा देता है जिस वज़े से श्रीर का इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है जिन लोगों को लेलियम, सलसोला, आधी पोदों से अलर्जी होती है वो केसर का कम ही इस्तेमाल करें गरवस्ता के लिए भी हानिकारक होता है केसर, इसका सेवन गरवस्ता में मा और शिशु दोनों के स्वस्ते के लिए हानिकारक होता है इसलिए गरवती मा को केसर के इस्तिमाल से पहले डॉक्टर के सलाच जरू लेनी चाहिए तो दोस्तो आप भी इन बातों का ख्याल रखे और अपने लिए फाइदा उठाएं तो दोस्तो ये थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद रहे लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकॉन है उसे भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोडिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों